आज हमने यहाँ पर 100 ग्राम पालक लिया है, 100 ग्राम पालक को अच्छे से धो करके कट कर लिया है हमें पालक को कट करने के बाद नहीं धोना है, कट करने से पहले अच्छे से 3-4 बार साप पानी से धो लेना है और जो इसका एफ्ट्रा पानी है एफ्ट्रा पानी हमें छन्नी से निकाल दीना है अज जो हम पालक की सबजी बना रहे हैं वो एकदम बिल्कुन नए तरीके से बन करके तैयार होगी एक बार आपने बना लिया तो हमेशा इसी तरीके से पालक की सबजी बना करके तैयार करेंगे सभी को बहुत ही पसंद आएगी 100 ग्राम पालक से हम पुरे बरबार के लिए सबजी बना करके तैयार करेंगे कढ़ाई में हमने थोड़ा सा पानी गरम होने के लिए रख दिया है और जो हमने पालक को कट करके रखा ता उस पालक को हम इसमें डाल देंगे और थोड़ी देर इसको बॉयल करेंगे पालक बहुत ही जल्दी बॉयल हो जाती है और बहुती कम पानी में बॉयल हो जाती है इसलिए आप थोड़ा सा पानी रखें और पालक डाल दें पालक तुरंती बॉयल हो करके तैयार हो जाती है इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल दें यदि आप ढखकर पकाना चाहते हैं तो एक त्व मिनट इसको ढखकर पका लें नई तो पालक ऐसे ही अच्छे से पक करके तैयार हो जाती है देखो हमने सिर्फ दो-तीन मिनट मिलियम गैस पर पालक को पकाया है हमारी पालक अच्छे से पक करके तैयार हो चुकी है दोस्तो यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो आप बिल्कुल भी न भूलें और व सब्सक्राइब करें सभी को बहुत ही पशेंदा आएगी हमने पालक को एक बरतन में निकाल लिया है अब हम इसको ठंड़ा होने के लिए रख देंगे जब तक हमारा पालक अच्छे से ठंडा हो रहा है तब तक हम इसके लिए मसाला बना करके तैयार करेंगे अमने थोड़ से हमने हरी पत्ति लिए है इस सबजी में प्याज थोड़ी कम लेनी हो लासुन थोड़ा जाना लेना है जिससे हमारी सबजी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा हमने यहाँ पर 10-12 लेस्न की कलिया ले ली है यदि आप लेस्न प्याज ना खाते हों तो बिना लेस्न प्य पाला को दू Iz Text सबजी बनाने बाले वह बहुत भी टैस्टी सबजी बन कर люд Kelly हम सबढ़ में खार सबैhero light अपिसी और ओली वल में इसको बना करके तयार कर सकते हैं हमने यहां पर थोड़ा सा लैसंट डाल दिया है आधी चम भर के उहां पर जीरे डाल दिया है और हम इसमें घोड़ी से हिंग केम इसमें बहुत ही आच्छा टेस्ट आता है हमें इसमें प्याज नहीं डालनी है और जो हमने मसाला बना करके रखा तब मसाली को हम इसमें डाल देंगे और मीडियम गैस पर थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुगे मसाली को अच्छे से भून करके तैयार कर लेंगे ना तो हमें इसमें धनिया पाउडर डाला हैं, ना ही हमें इसमें लाल मिर्श पाउडर डाला हैं, सिर्फ हरी पत्ती हरी मिर्श से ही यह हम सबजी बना करके तैयार करेंगे, तोड़ा सा हमने इसमें गरम मसाला डाल दिया है, और जरासी हमने इसमें हल्दी डाल दिया है, जि जो हमने पालक को पीस करके रखाता इसी में हम पालक को डाल देंगे थोड़ी दिर मसाले के साथ हम पालक को भी भून लेंगे जिससे हमारी सबजी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और हम हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और बाद में हम थोड़े से बॉल किये हुए आलू डाल देंगे यदि आपके पास बॉल किये हुए आलू ना हो तो आप कच्छे आलू को थोड़ी से तेल में फ्राई करके इसमें डाल दें तो उसका भी इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें हम टमाटर की सबजी बना करके खाएंगे और हमने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया था थोड़ा सा नमक हमने पालक को बॉल करते हुगे डाल दिया था इसलिए आपको ध्यान देना है कि बाद में आप थोड़ा सा नमक डाले देखो हमने थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुगे हमने जो पालक को डाला था, पालक को भी हमने थोड़ी देर मसाले के साथ अच्छे से भून लिया है, यदि आप ग्रेवी वाली सबजी बनाना चाहते हैं, यदि आप इस तरीके से सूखी सबजी बनाना चाहते हैं, तो सूखी वाली सबजी बना सकते हैं, जब आप पालक की सबज तो ग्रेवी वाली ही सब्जी बनाएं ग्रेवी वाली सब्जी खाने में अच्छी लगती है सूखी उतनी अच्छी नहीं लगती है देखो हमने दो तिन ग्लास इसमें पानी डाल दिया है आप हम इसको थोड़ा सा पकने देंगे दो तिन मिनट में हमारी सब्जी पक चुकी है अब हम इसमें अच्छा सा तड़का लगाएंगे यहाँ पर हम देशी तड़का लगा करके तैयार करेंगे यहाँ पर हमने एक दिया गरम होने के लिए गेस पर रख दिया था उसमें हमने एक चम्मत देसी घी डाल दिया है और दो हमने लॉंग डाल दी हैं आज हम इसमें लॉंग का तड़का लगाएंगे लॉंग का तड़का इसमें बहुत ही अच्छा लगता है थोड़ी से आप इसमें हिंग डालना चाहते हैं तो आप हिंग डाल दें देखो हमारा देशी तरीके से तड़का लग करके तैयार हो चुका है दोस्तो जब आप इसको रोटी के साथ खाएंगे तो खाने में बहुत टेस्टी लगेगी यह हमारी तड़का वाली सब जिबन कर तैयार हो चुकी है वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद